Hello guys, welcome to R N education channel. सभी बच्चों का मैं R N education channel में स्वागत करता हूं। बच्चों, मैं आज आपको Trigonometry का क्वेश्चन बताऊंगा, बहुत ही सरल तरीके से बताऊंगा। बच्चों, आप मेरे वीडियो को स्किप मत करिएगा, शुरू से लेकर के आखिरी तक देखिएगा। My name is Aryan Singh, I am my teacher Silent curriculum. देखिए, इसमें आपको क्या दे रहा है, tan A is equal to, इसमें क्वेश्चन में आपको दे रहा है कि in A B C right triangle, तो एक ए बी सी एक हम क्या करेंगे कि राइट ट्राइंगल बना लेंगे। बना लीजिए, ए नाम दे दें ए बी सी। देखो, जब भी हमको कोई भी क्वेश्चन को Find करना होता है, मतलब अभी हमको Trigonometry का क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, उसमें राइट ट्राइंगल जरूर लगाएंगे, ये हमको हमेशा ध्यान देना है। आपका क्या इसमें यूज करना है आपको राइट ट्राइंगल, क्योंकि क्वेश्चन में ही दे रहा है कि in in A B C right angle at B if tan A is equal to one upon under root three. तो टेन ए का मतलब क्या होता है कि टेन ए बराबर होता है परपेंडिकुलर अपान बेस, पी को परपेंडिकुलर और बी को बेस, तो ये हो जाएगा one upon under root three, perpendicular upon base. और इसको हम पाइथागोरस प्रमेय से सॉल्व कर लेंगे। In right triangle, right triangle, ये सोल्यूशन है इसका, right triangle A B C triangle A B C, A B C जो दिया है वह हमारा A B C is equal to ninety degree. अब हमको मालूम है कि किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं पर बने वर्गों के योग के बराबर होता है। तो ये जो हाइपो, ये क्या होता है, ये एच जो हाइपोटेनस होता है, पी परपेंडिकुलर होता है और बी और ए बी सी जो होगा बेस होगा। तो अब इसका हम फार्मूले का यूज कर देंगे कि H square is equal to perpendicular का स्क्वायर और प्लस बेस का स्क्वायर, या इसी को लिख सकते हैं इसी को हम लिख सकते हैं एच का मतलब ए सी का स्क्वायर और is equal to A B का स्क्वायर और प्लस बी सी का स्क्वायर। अब इसको हम सॉल्व कर देंगे। ए बी की वैल्यू हमारी है वन है तो वन का स्क्वायर कर देंगे और अंडर रूट थ्री का स्क्वायर कर देंगे तो अंडर रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, तो one plus three is equal to four, तो A C is equal to under root four is equal to two हो जाएगा। अब हमको क्या करना है कि हमको वैल्यू Find करना है sine A cos C, sine A cos C और कास ए साइन सी। अब मेरे प्यारे बच्चों, इस प्रकार के क्वेश्चन को जब दिया जाता है तो हमको कैसे हम साइन ए की वैल्यू निकालेंगे, तो हमें मालूम है कि साइन ए के इन फ्रंट साइड में जो होता है उसके सामने की जो एंगल जो हमारा साइड जो दिया जाता है वह हमारा परपेंडिकुलर होगा एंगल ए के सामने का। तो क्या होगा, बी सी हमारा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा और बेस क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा। तो sine A is equal to क्या होता है, क्योंकि अब इसकी भी वैल्यू हमने निकाल लिया, टू हो गया, तो हम वैल्यू Find कर लें तो साइन ए की वैल्यू होगा हमारा होता है परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस होता है, तो हाइपोटेनस, तो परपेंडिकुलर हमारा होगा, अब इस पे यहाँ पे लिख सकते हैं बी सी अपान और ए सी लिख सकते हैं, और यही चीज हो जाएगा B C upon A C is equal to under root three by two हो जाएगा। इसी तरह से हम कास सी की वैल्यू निकाल लेंगे, कास सी की वैल्यू निकालेंगे तो कास सी के लिए क्या होगा कि हमारा बेस अपान, तो बेस तो यही होगा, बी सी बेस हो जाएगा, तो बी सी और हाइपोटेनस क्या होगा, हाइपोटेनस जो होता है वह ए सी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कास सी के लिए बी सी, तो अंडर रूट थ्री और बाई टू हो जाएगा। ये भी हो गया। अब हमको निकालना क्या है, cos A, cos A की वैल्यू हमें मालूम नहीं है तो कास ए की भी वैल्यू निकाल लेंगे। तो यहाँ पे कास ए की वैल्यू देख लें, कास ए की वैल्यू क्या होगी, cos A is equal to, यहाँ से फिर लेंगे तो यहाँ पे हमारा होगा बेस अपान हाइपोटेनस। तो बेस हमारा क्या है, बेस इसके लिए हमारा हो जाएगा ए बी बेस हो जाएगा, तो ए बी अपान हाइपोटेनस क्या होगा, ए सी हो जाएगा। तो यह हो जाएगा ए बी, तो वन अपान टू हो जाएगा। अब बचा हमारा साइन सी बचा, तो साइन सी को निकाल लीजिए। तो साइन सी क्या हो जाएगा, साइन सी ये हमारा होगा perpendicular upon base, perpendicular upon hypotenuse. तो परपेंडिकुलर हमारा होगा ए बी और हाइपोटेनस क्या होगा, ए सी होगा। तो यह हो जाएगा हमारा क्या होगा, ए बी, ए बी जो होगा वन होगा, वन बाई टू होगा। अब इस तरह से हम इसकी वैल्यू Find कर सकते हैं। तो हम लोग देख लें क्या हो जाएगा, इसको यहाँ पे हम ले ले लेते हैं, sine A cos C plus cos A into sine C. तो कास साइन ए की वैल्यू हमें क्या दिया है, अब यहां से हम लोग देखेंगे साइन ए की वैल्यू दिया है under root three by two दिया है। फिर उसके बाद से कास सी की वैल्यू क्या दिया है, under root three by two दिया है, और प्लस अब हमको दिया है कास ए, कास ए की वैल्यू वन बाई टू है, और साइन सी की वैल्यू क्या दिया है, साइन सी की वैल्यू वन बाई टू है। तो इस तरह से हम जब सॉल्व करेंगे तो अंडर रूट थ्री में अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री होगा और अंडर और थ्री बाई फोर हो जाएगा, और plus one by four is equal to four by four is equal to one हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने आपको यह क्वेश्चन बताया है। यदि बच्चों आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा तो मेरे प्यारे बच्चों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बच्चों कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से जरूर सूचित करिएगा। जितने भी मेरे न्यू ऑडियंस मेरे चैनल को देख रहे हैं, मैं सभी के मंगलमय भविष्य की कामना करता हूं। आप लोग जीवन में हमेशा प्रसन्न रहें, जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहें। बस आप लोगों का सहयोग और साथ चाहिए।
आप लोग से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग कमेंट करें और हमें बताएं बच्चों कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा। कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम आता है तो मुझे ज़रूर बताएं, मैं आपको एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। बस आप लोगों का सहयोग और साथ चाहिए। तो good night, thank you watch to video.